आज हम बनाएँगे Kela Ka Kofta। इसके लिए आप कच्चे वाले केले लेंगे और इसे उबाल लेंगे। मुझे चूँकि क्वांटिटी कम लग रही थी, इसलिए मैंने एक आलू भी बॉईल कर लिया है। ये हाफ़ के जी केला है। हम इसे छील लेंगे और इसे मैश कर लेंगे। इसे बॉईल करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप प्रेशर कुकर में एक सीटी लगाएँगे तो ही ये बॉईल हो जाएगा। आप इसे अच्छे से मसल लें और उसके बाद हम इसमें एक प्याज डालेंगे, धनिया पत्ती, एक बड़ा चम्मच लहसुन, आधा बड़ा चम्मच अदरक डालेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। आधा बड़ा चम्मच नमक डालेंगे। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच हम ज़ीरा, आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे और दो से तीन बड़े चम्मच हम बेसन डालेंगे। बेसन डालने से क्या होगा, ये फटेगा नहीं और इसमें एक बाइंडिंग भी आएगी। अब आप इन सबको अच्छे से मिला लें। अगर आप इसका सिर्फ पकोड़ा बना रहे हैं तो फिर आप इसमें थोड़ा आमचूर पाउडर या नींबू डालें, इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा। अब हम इस तरीके से इसे शेप दे लेंगे और फिर हम इसे फ्राई कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हुआ है कि नहीं ये आप चेक कर लें। ये देखिए अभी तेल अच्छे से गर्म नहीं है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो जैसे ही आप इसमें डालेंगे तो जो ब्रेड हमने डाला है वो ऊपर आ जाएगा। हम इसे तलने के लिए मीडियम फ्लेम का यूज़ करेंगे। इसमें कुछ पाँच से छः मिनट का टाइम लगता है। आप तीन मिनट के बाद इसे टर्न कर दें। अगर कभी आपके साथ ऐसा हो कि आप कोई भी कोफ्ता बना रहे हैं और वो थोड़ा फट जा रहा है या फिर पूरा ही मटेरियल उसका बाहर आ जा रहा है तो उसे आधे घंटे के लिए आप फ्रिजर में रख दें। उसके बाद आप फ्राई करेंगे तो कोफ्ते फटेंगे नहीं। आप चाहें तो उसमें थोड़ा बेसन भी और मिक्स कर सकते हैं। आपको ये कोफ्ते थोड़े से फटे हुए दिख रहे होंगे, बट हम जैसे ही इसे पलटेंगे तो ये बिल्कुल सही हो जाएँगे। अब आप देख सकते हैं कि ये कोफ्ते बिल्कुल रेडी हैं। हम इसे निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसे एज it is भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बच्चे भी इसे बहुत ही पसंद से खाते हैं। उन्हें पता भी नहीं चलता है कि ये कच्चे केले से बना हुआ है। अब हम जितने भी हमारे कोफ्ते हैं हम सबको तल लेंगे और तल के हम सबको निकाल लेंगे। मैं आपको दिखा रही हूँ ये अच्छे से कुक हो गया है। अब बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे कभी भी ना तलें। दो बड़े चम्मच अब हम तेल डालेंगे, तेज़पत्ता, एक छोटा चम्मच ज़ीरा और थोड़ा सा हींग डालेंगे और दो प्याज डाल करके हम इसे सुनहरा होने तक पकाएँगे। इसके लिए आप लो फ्लेम का यूज़ करें, तभी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी। अब एक बड़ा चम्मच हम लहसुन, आधा बड़ा चम्मच अदरक डालेंगे, मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, दो खट्टे वाले टमाटर डालेंगे। और अगर आपके पास रेगुलर टमाटर है तो इसमें आमचूर पाउडर ज़रूर से डालें। हम इसमें कुछ सूखे मसाले भी डालेंगे, जैसे आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डालेंगे और दो छोटा चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर ही हम सात आठ मिनट तक कुक करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि मसाले अच्छे से कुक हो गए हैं। मसालों को कुक करना बहुत अच्छे से ज़रूरी है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी की मात्रा आपको जितना ग्रेवी चाहिए उससे थोड़ा ज़्यादा डालें, क्योंकि जो कोफ्ते हैं वो पानी को एब्जॉर्ब करेंगे। तो अगर आप बहुत ही कम पानी डालेंगे तो वो पूरा का पूरा पानी सोख लेंगे। आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा जो ग्रेवी है वो थोड़ा पानी पानी जैसा लगेगा, बट आप इसे दो से तीन मिनट तक बॉईल करें और उसके बाद आप एक बार नमक ज़रूर से चख लें। गैस का फ्लेम क्योंकि अभी हम बंद करेंगे। अगर नमक बिल्कुल सही है तो आप गैस की फ्लेम को बंद करें और इसमें सारे कोफ्तों को डाल दें और उसके ऊपर आप धनिया पत्ती डाल दें। आप चाहे तो कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं, बट आज मैं कस्तूरी मेथी नहीं डाल रही हूँ। और इसे एक बार हल्का सा मिक्स करेंगे और हम इसे ढक्कन लगा करके ढक देंगे। इसमें कुछ आठ से दस मिनट का टाइम लगेगा। दस मिनट बाद जो कोफ्ते हैं वो बिल्कुल रेडी होंगे खाने के लिए। आप इनको अच्छे से चावल के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। दस मिनट के बाद इसने पूरी तरीके से ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अगर रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। Thank you.